करूना जैसी कोई भी घटना इसको साहित्ते में लाने की प्रक्रिया क्या होती है? देखे ऐसा है कि फिर मैं यही कहूँगा कि यह इंडिविज्वल साहित्तकार का सवाल है. कुछ लोग इस तरह की घटनाओं से ततकाल प्रोहवित हो जाते हैं, फौरण हो जाते हैं. कुछ लोग समय लेते हैं, समय लगता है, कुछ लोग उसको एक यथार्द के रूप में लेते हैं, कुछ लोग उसको उस यथार्द को लेकर के उसका विस्तार देते हैं, कुछ साहित्तकार या रचनकार उसको अपनी विधा के अनुसार ढालते हैं, जैसे मानले को एक कविता लिक रहा है तो वो एक यहतार्त को एक सच्चाए को कविता के माघ्र में ढालेगा उसके लिए उसको IMAGES बनानी होंगी, उसके लिए प्रतीब बनाने होंगे, उसके लिए BIM बनाने होंगे, इसी तरह से अगर कोई उपने आशकार है तो उसको एक पूरा कथानक बनाना होगा तो इस तरह से अलग-अलग जो रजनाकार हैं या अलग-अलग विधाओं में जो काम कर रहे हैं उनको अलग-अलग तरीका अपनाना होगा तभी ये काम संभव हो पाएगा ये तो एक सर देखी एक सचाई है करोना या इस तरह की कोई भी बड़ी घटना क्यूं ज़रुरत महसूस होती है इसे लिखने की और किस तरह से लिखना शुरू कर देते हैं साहित तिकार देखें लिखने की जरूरत मैसूस होना तो जैसे मैंने आप से कहा कि दुनिया में समाज में संसार में जो कुछ होता है जो कुछ होता है उसका प्रभाव रचनाकार पर लेखत पर कभी पर नाटकार पर पड़ता है आप देखें कि जो कुछ भी हमारे साहित में है जो कुछ भी हमारे साहित में है वो हमारे समाज में था हमारे समाज में है जो साहित में आ जा रहा है जो नई नई समस्याएं हैं जो नए विशय हैं जो समाज में जन्म लेते हैं वे नए विशय साहित में आ जाते हैं कभी कभी यह होता है कि साहित भी नए विश्यों की और संकेत करता है, नई समस्यों को रिखांकित करता है, उन समस्यों की गहराई की बात करता है, वो यह लोगों को बताता है, कि जिस रूप में आप इसको देख रहे हैं, इस रूप में ही नहीं, बलके और अधिक गहराई मे जाकर ये चीज़ मानो समाज को इनसानी समाज को प्रभावित करें तो इस तरह से रचनाकार जो है वो इन चीज़ों से अपने को अच्छूतर रख नहीं सकता ऐसा हो नहीं सकता कि कोई रचनाकार ये कहे कि मैं समाज में रहता हूँ इस भाशा में और इस कल्चर में रहता हूँ लेकिन मैंने अपने दर्वाजे बंद कर रखे हैं मैं किसी विचार को और किसी घटना को और किसी बात को अपने अंदर आने नहीं देना चाहता ऐसा कोई कह नहीं सकता, क्यों नहीं कह सकता, इसलिए नहीं कह सकता कि समाज से लेने और समाज को देने का जो रिष्टा है, वो ही कला का बुनियादी सिधान्त है, अगर आप उस बुनियादी सिधान्त को छोड़ देंगे, तो सारी कलाएं साहित, भाशा सब वेकार है, संप् बेदना पैदा होती है, उसको आप अपनी भाशा में और अपनी विधा के माध्यम से संप्रेशित करते हैं, कॉम्निकेट करते हैं, लोगों तक ले जा जाजे हैं, लोग उसको देखते हैं, तो ये इसलिए इससे बच पाना लगभग संभव है. पाना लगभग संप्रेशित करते हैं, लोगों पाना लगभग संप्रेशित करते हैं,